अच्छा, तो हमारा पहला पार्ट जो है वह एक कविता है और इस कविता का नाम है Vah chidiya jo. अब इस कविता का नाम ये क्यों रखा गया है, इस कविता को पढ़ने के बाद बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा आखिर यहाँ पे किस चिड़िया की बात हो रही है। तो चलिए कविता शुरू करते हैं। वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। यहाँ पे लिखा है वह चिड़िया जो चोंच मारकर, कि ये वह चिड़िया जो चोंच मारकर यानी अपनी चोंच को खोलकर दूध भरे जुंडी के दाने, जुंडी के दाने यानी अन्न के वो दाने जो दूध भरे यानी बहुत ही दूध की तरह भरे हुए हैं, रस से रुचि से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया। और उसे ये दाने खाकर ही इतना संतोष मिलता है कि वो खुद को संतोषी चिड़िया कह रही है। नीले पंखों वाली मैं हूँ। वो ये भी बताती है कि मेरे पंख जो है नीले हैं, मैं नीले पंखों वाली हूँ और मुझे अन्न से बहुत प्यार है। आखिर वो दाने खा रही है और उसे खाने में बहुत ही रुचि आ रही है, मज़ा आ रहा है, इसलिए उसे अन्न से बहुत प्यार है। आगे बढ़ते हैं। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुंह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो कंठ खोलकर, अब देखो जो चिड़िया है वो अपना कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर, वह वन यानी जंगल जहाँ वो रहती है वो जंगल बहुत पुराना है, इसलिए वो उसे बूढ़ा वन बाबा कह रही है और वो उनके लिए रस उड़ेल कर गाना गा रही है, गाना गा लेती है उनके लिए, उन्हें खुशी देने के लिए। वह छोटी मुँह बोली चिड़िया, और वह छोटी सी मुँह बोली चिड़िया है, नीले पंखों वाली मैं हूँ। वो दोबारा बताती है कि मैं ही हूँ वो नीले पंखों वाली चिड़िया, मेरे पंख ही नीले हैं, मुझे विजन से बहुत प्यार है। यहाँ चिड़िया कह रही है कि मुझे विजन से यानी मैं अकेले रहते हुए भी बहुत खुश हूँ और मैं गाना गाकर जो है बूढ़े वन को भी खुशी दे रही हूँ। कविता में आगे लिखा है, वह चिड़िया जो चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोलकर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्बीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। वह चिड़िया जो चोंच मारकर, अब देखो चढ़ी नदी का दिल टटोलकर, नदी जो पूरी तरह से भरी हुई है, चढ़ चुकी है वो नदी जिसमें पानी ऊपर तक भरा हुआ है, वहाँ क्या करती है वो जल का मोती ले जाती है, यानी उसके जल की बूंदों को अपने मुंह में भर लेती है, उठा लेती है। और वह छोटी गर्बीली चिड़िया, चिड़िया को अपने ऊपर बहुत गर्व है कि वो ऐसा कर रही है। नीले पंखों वाली मैं हूँ। वो फिर से कहती है कि मेरे पंख नीले हैं, मैं नीले पंखों वाली हूँ और मुझे नदी से बहुत लगाव है। देखो बच्चों, इस कविता के माध्यम से जो कवि हैं वो हमें ये बताना चाह रहे हैं कि जब छोटी सी चिड़िया के अंदर इतने सारे गुण हो सकते हैं, जब एक छोटी सी चिड़िया इतने सारे कार्य कर सकती है, तो फिर हम इंसान क्यों नहीं? हम इंसानों में भी ज़रूर कोई ना कोई गुण है, तो हमें भी हमेशा अच्छे काम करते रहने चाहिए और आगे बढ़ते रहना चाहिए। चलो बच्चों, तो अब प्रश्न अभ्यास कर लिया जाए। पहला प्रश्न आपसे कह रहा है कि आपके मन में इस कविता को पढ़ के जो भी चिड़िया का चित्र बना उसे आप एक कागज़ पे बनाइए। देखिए, ज़रूर आपके मन में कोई ना कोई चिड़िया बनी होगी जब आप इस कविता को पढ़ रहे होंगे, तो बस उस चिड़िया को कागज़ पे बना दीजिए। हो गया आपका पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न कहता है कि यदि आपको इस कविता का दूसरा शीर्षक देना हो तो आप क्या देना चाहेंगे? जैसा कि आपने देखा इस कविता का नाम क्या था, Vah chidiya jo. तो आपको ये तो समझ आ गया ये किस चिड़िया की बात हो रही है। लेकिन अगर अब आपको इस और कोई और नाम देना हो तो आप क्या देना चाहेंगे? जैसे कि बहुत सारे दे सकते हैं इस कविता के अंदर से ही, गर्बीली चिड़िया, हम्म, या सबसे बढ़िया हो सकता है नीले पंखों वाली चिड़िया। देखा ना, पूरी कविता में उसने बताया कि मैं नीले पंखों वाली मैं हूँ। तो आप कुछ भी अपनी मर्जी से ये नाम दे सकते हैं, लेकिन हाँ, वो नाम जो है इस चिड़िया को ज़रूर सूट करना चाहिए, ठीक है। प्रश्न तीन पूछ रहा है कि इस कविता के आधार पर बताइए कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। अब कविता तो आपने पढ़ ली, आपको पता चल गया होगा कि चिड़िया को किन किन चीज़ों से प्यार है। पूरी कविता में उसने बताया है कि उसे विजन से प्यार है, अन्न के दानों से प्यार है, नदी से प्यार है, है ना। तो बहुत आसान है ये। प्रश्न चार, आशय स्पष्ट करो। आशय स्पष्ट करना है यानी आपको बताना है कि सरल भाषा में कि इसका क्या मतलब है। जैसे कि यहाँ लिखा है, पहला रस उंडेल कर गा लेती है। देखो कितना आसान है। अभी हमने कविता में पढ़ा कि बूढ़े वन बाबा एक खातिर चिड़िया क्या करती है, रुचि से गाना गाती है। बस रस उड़ेल कर यानी बहुत ही रुचि से रस भर, रस रस भर के रस यानी बहुत ही मीठी आवाज़ में गाना गा लेती है। दूसरा है चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, कि जो नदी चढ़ी हुई है, भरी हुई है, उसमें जो है अपनी चोंच मार के और जो जल जो है वो मोती की तरह है और उस जल को अपनी चोंच में भर लेती है और उड़ जाती है। कितना आसान है। तो हमारा पाठ खत्म हुआ।